हेलो दोस्तों, मैं राघवेंद्र आप सभी का competition Community में स्वागत करता हूं। जैसा कि सबको विदित ही है कि हम लोगों ने शिक्षक और सहायक शिक्षक के लिए जो बाल विकास, CDP और पैडागॉजी को जो सेक्शन है उसको हम लोग कंप्लीट कर रहे हैं और ये हम लोग पेपर से पहले कंप्लीट कर लेंगे, साथ में क्वेश्चन डिस्कशन भी करते रहेंगे। देखिए, हम लोगों ने सबसे पहले जो टॉपिक है वो हम लोगों ने अधिगम स्टार्ट किया था और अधिगम में हम लोगों ने के सिद्धांत उसको देखे थे, जिसमें व्यवहारवादी और संज्ञानवादी सिद्धांत थे। व्यवहारवादी जो सिद्धांत था उसमें आपका थार्नडाइक था, ईपी पावलाव था और आपका स्किनर, बी एफ स्किनर वगैरह के सिद्धांत थे। और उसके साथ साथ हमने देखा था कि जो संज्ञानवादी या फिर जो आपका गेस्टालवादी सिद्धांत है वो क्या कहता है। तो गेस्टालवादी जो सिद्धांत है उसमें बुद्धि की महत्व को बताया गया है कि संज्ञान से, बुद्धि से, ज्ञान से हम अधिगम कर सकते हैं, यानी सीख सकते हैं। उसके बाद अगर आप देखें तो व्यवहारवादी और संज्ञानवादी दोनों अपने अपने जगह पर सही है, मगर दोनों पूर्ण अवस्था को प्राप्त नहीं करते। वो बताते हैं व्यवहारवादी कि सीखते कैसे हैं, तो सीखते जो बच्चे हैं वो धीरे धीरे करके हैं, अभ्यास करते हैं, त्रुटि होता है और धीरे धीरे सीखते हैं, चलिए ठीक है। और जो संज्ञानवादी बोलते हैं कि बुद्धि से होता है, सूझ से होता है, ये भी सही है, मगर दोनों अपने आप में कंप्लीट नहीं है। सही तो है मगर कंप्लीट नहीं है। इसलिए कुछ और लोगों ने, जैसे रॉबर्ट एम गेने जो है, उन्होंने उन क्या किया, ये दोनों को मिला दिया, बोला कि नहीं अधिगम जो है ये दोनों तरीके से होता है, ठीक है। अधिगम जो है आपका दोनों तरह से होता है, व्यवहारवादी और गेस्टालवादी को मिलाकर, थोड़ा याद रखिएगा, व्यवहारवादी जो अधिगम है, व्यवहारवादी जो सिद्धांत है, उसके साथ साथ जो गेस्टालवादी जो आपका संज्ञानवादी सिद्धांत है, उनको मिलाकर उन्होंने अपनी एक नई थ्योरी दी। और वो नई थ्योरी किसने दी है, तो याद रखिएगा रॉबर्ट एम गेने ने दी है। रॉबर्ट एम गेने ने क्या किया, व्यवहारवादियों को और संज्ञानवादी को मिलाया और अपने आठ सोपान दिए, मतलब अधिगम के आठ चरण दिए उन्होंने, और उसको एक आपका एक ट्रायंगल बनाकर, आपका एक पिरामिड बनाकर समझाया कि ये आठ चरण हैं, ऐसे ऐसे क्या होता है बच्चों का अधिगम होता है, यानी बच्चे सीखते हैं, ठीक है। तो याद रखिएगा सबसे पहले व्यवहारवादी और गेस्टालवादी दोनों को मिलाकर किसने ये अष्टपदी सिद्धांत दिया है, तो किसने दिया है, तो रॉबर्ट एम गेने ने दिया है। पहला तो यही हो गया, तो रॉबर्ट एम गेने ने दिया है। और क्या दिया है, तो उन्होंने आठ चरण दिए हैं सीखने के, ठीक है। तो आठ चरण या अष्ट, अष्ट सोपान, अष्ट सोपान या आठ चरण, आठ चरण किसके आठ चरण भाई, तो सीखने के आठ चरण, सीखने के, और या तो फिर आप कह सकते हैं किसके, आपका अधिगम के, अधिगम के आठ चरण किसने बताए हैं, तो रॉबर्ट एम गेने ने बताए हैं, इसको याद रखिएगा, ठीक है। और कैसे समझाया, तो उन्होंने एक पिरामिड बना दिया, एक ट्रायंगल जैसा बना दिया और उसमें आठ चरण बताए। तो सबसे पहले देखते हैं कि इसमें उन्होंने आठ चरणों में क्या क्या और कैसे कैसे बताया, दोनों को मिक्स करके बताया है, तो देखते हैं कैसे मिक्स किया उसको। तो देखिए ये हमारा जो है रॉबर्ट एम गेने का आपका अष्टपदी सिद्धांत है। किसका है, रॉबर्ट एम गेने, ठीक। अब देखो तो उन्होंने देखिए आठ चरण दिए, मैं एक बार बोल देता हूं। संकेत अधिगम, अनुक्रिया उद्दीपन, श्रृंखला अधिगम, शाब्दिक अधिगम, बहुविभेदनात्मक, संप्रत्यय, सिद्धांत और समस्या समाधान। ठीक है, ये आठ चरण बताए। अब देखते हैं थोड़ा सा पहले इसको दिल कर, उससे पहले देखो ये स्टार्टिंग के जो तीन चरण आप देख रहे हैं ना, ये तीन वाले तीन, संकेत अधिगम, अनुक्रिया अधिगम और श्रृंखला अधिगम, ये तीनों जो है ये व्यवहारवादियों जैसे हैं, व्यवहारवादियों से मैच करते हैं। व्यवहारवादी, ये तीनों चरण कैसे हैं? तो व्यवहारवादियों जैसे हैं। कौन कौन से? तो संकेत अधिगम, अनुक्रिया और श्रृंखला। और ये व्यवहारवादी आप देखें, व्यवहारवादी जो कहते हैं कि जो अधिगम होता है पशुओं में भी समान रूप से होता है और मनुष्यों में भी समान रूप से होता है, जबकि इसके विपरीत जो है गेस्टाल्टवादी कहते हैं कि ये जो अधिगम होता है उनके जो बुद्धि वाला अधिगम है वो केवल केवल मनुष्यों में ही होता है। तो ये जो याद रखिएगा, ये तीनों जो अधिगम आप देख रहे हैं ये पशु में भी होगा और मनुष्य में होगा। कैसा होगा? तो व्यवहारवादी जैसा होगा। ठीक है, समझते हैं अभी थोड़ा। उसके बाद देखिए आगे के जितने भी अधिगम हैं ये केवल और केवल मनुष्यों में ही होते हैं। कौन कौन से हैं? तो और तो आपका शाब्दिक अधिगम, बहुविभेद विभेदनात्मक, समस्या समस्या प्रत्यय, सिद्धांत और सॉरी संप्रत्यय वाला, और उसके बाद आपका लास्ट में समस्या समाधान। ये जो है आपके केवल और केवल मनुष्यों में होगा। और ये कैसे हैं? तो ये संज्ञानवादी जैसे हैं ना, गेस्टाल्टवादी जैसे हैं। कैसे हैं? संज्ञानवादी। तो संज्ञानवादी जैसे हैं ये ऊपर के आपके पांच ठो, ठीक है, शाब्दिक, बहुप्रिय, संप्रत्यय, सिद्धांत और समस्या। अब ये है क्या, इसको समझ समझ लेते हैं। देखिए सबसे पहले जो बच्चा है या पशु है क्या करता है, तो संकेतों के माध्यम से अपनी बातों को रखता है। ठीक है, सबसे पहले जब जो बच्चा होता है वो कैसे कैसे रिएक्ट करता है, तो संकेत के माध्यम से। अगर भूख लगी है तो रो देगा, ठीक है, और हाथ से बुला लेगा, हाथ पीटेगा, कुछ भी करेगा वो संकेतों के माध्यम से करेगा, क्योंकि उसके पास वाणी नहीं होती, वो बोल नहीं पाता है। तो सबसे पहला जो है वो संकेत, आपका संकेत अधिगम है। ओके, तो पहला आप देखिए, कुत्ते को अगर मान लीजिए कुछ बोलना है तो वो भौ भौ करके बोलेगा, संकेत करेगा। तो पहला जो अधिगम होता है संकेत, संकेत अधिगम होता है। और ये पहली चरण है, कैसी है? तो व्यवहारवादियों जैसी है। रॉबर्ट एम गेने ने अपना अष्टपदी सिद्धांत में पहला जो चरण किसको दिया है? संकेत को दिया। दूसरे बात, उसके बाद संकेत के बाद अनुक्रिया करता है बच्चा। अगर देखिए जैसे आप कहते हैं वैसे ही वो करने लगता है। पापा बोलो तो पापा बोलने लगता है, मम्मी बोलो तो मम्मी, बार बार उसी को दोहराता है। अगर कुछ आपने गलत बोल दिया है उसी को दोहराएगा। अनुक्रिया करे, अनुक्रिया मतलब आपकी बातों को दोहराना, और जब वो अनुक्रिया कंटिन्यू होने लगे तो उसको श्रृंखला कहते हैं। तो देखिए उसी अनुक्रिया के ऊपर के जो चरण है वो श्रृंखला है। ठीक है, बार बार अगर वही क्रिया उससे करवाई जाए या दोहराए तो उसको हम लोग क्या कहेंगे? श्रृंखला कहेंगे। तो देखिए सबसे पहले संकेत किया, संकेत के बाद उसने क्या किया है? अनुक्रिया किया। अनुक्रिया करवाते हैं, किसी से कोई काम करवाते हैं तो उसे दोहरवाते हैं, बुलवाते हैं अनुक्रिया। और वो अनुक्रिया को अगर बार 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 अगर करवाएं तो क्या हो जाएगा? वो श्रृंखला में बदल जाएगा, यानी सीरीज बन जाएगी। ये जो तीन चरण हैं ये व्यवहारवादियों जैसे हैं। व्यवहारवादी में पशु और मानव दोनों आते हैं। ये तीनों आप पशुओं से भी करवा सकते हैं और मानवों से भी करवा सकते हैं। ठीक है, इसके बाद अगला जो है ये शाब्दिक अधिगम है, ये यहाँ पर से फिर अलग हो जाता है। शाब्दिक अधिगम कहने का मतलब है जो शब्दों का उच्चारण करके शब्दों के माध्यम से अपनी बात को रखना। जैसे पाठ पढ़ाते हैं, इस जो छोटी कक्षाएं होती हैं उसमें हम लोग क कबूतर, अ अनार, ये सब जब हम रटवाते हैं, याद करवाते हैं, बुलवाते हैं, वो क्या है, शाब्दिक अधिगम है। शब्दों के माध्यम से क्या होता है, बच्चा उच्चारण करता है, उसका जो कंठ है वो विकसित हो जाता है, वो बोलने लगता है। तो और ये जो है वो केवल और केवल मनुष्यों में ही होता है, ये जानवरों में नहीं होता। उसके जानवरों की एक ही ध्वनि होती है, या तो भौ भौ या म्याऊं म्याऊं, कुछ भी एक ही होगा। बट जो शाब्दिक अधिगम है, ये शब्द शब्दों का जो प्रयोग है, ये केवल और केवल किसमें होता है, मनुष्य में होता है। अपनी बुद्धि को डेवलप करके वो शब्दों का उच्चारण करते हैं, इसीलिए संज्ञानवादी जैसा ये आपका शाब्दिक अधिगम दिखेगा। ठीक है, तो देखिए ना, संज्ञानवादी जो यहाँ से चालू हो गया ना, अब ये बोल रहा है कि केवल और केवल मनुष्यों में होगा और ये अचानक होता है, तो देखो शाब्दिक अधिगम इस तरह से। उसके बाद अगर बढ़ेंगे बहुविभेदात्मक आपका अधिगम। बहुविभेदात्मक कहने का मतलब है, मतलब डिफरेंस करना सीख जाता है बच्चा। डिफरेंस करना जैसे सीख जाएगा कि ये मेरी मम्मी है, ये आंटी है। ओके, जैसे आप स्कूल में जब बच्चा जाता है तो एक आपके जब स्कूल में जाता है बच्चा तो उसमें अलंकार पड़ता है, तो अलंकार में देखना कनक कनक ते सौगनी मादकता अधिकाय, या पाए बौराए नार या खाए बौराए। तो वो बच्चा जो है कनक और कनक में अंतर समझा समझने लगता है। गुरुजी नहीं होता तो मास्टर साहब सिखा देते हैं उसको कि ये कनक है, इस कनक का मतलब धतूरा होता है और इस कनक का मतलब सोना होता है। तो शब्दों में, लोगों में और और चीज़ों में वो अंतर स्पष्ट करने लगता है, बहुविभेदनात्मक आता है, उसको में विभेद करने लगता है। ये घोड़ा है, ये हाथी है, ये मुर्गा है, ये मुर्गी, मुर्गा मुर्गी तो एक ही जैसे दिखते हैं आपका, मतलब अंतर आ जाता है, मुर्गा है, मोर है, तो वो अंतर बहु विभे, विभेद करने लगता है। ये अगला स्तर है, ये बुद्धि से ही होता है। उसके बाद देखिए संप्रत्यय अधिगम। संप्रत्यय का मतलब, संप्रत्यय का क्या मतलब होता है? संप्रत्यय का मतलब हुआ मस्तिष्क में बनने वाला बिंब। मस्तिष्क में जो भी बिंब बनता है संप्रत्यय कहलाता है। कहने का मतलब है अगर किसी बच्चे को हम समझा रहे हैं कि देखो ये बेटा ये एप्पल है, एप्पल बोलो, तो एप्पल अगर उसके दिमाग में बन जा रहा है वो संप्रत्यय वाला स्टेज होगा। संप्रत्यय काफ़ी डेवलप स्टेज होता है। देखिए सेकंड आपका सेकंड लास्ट थर्ड लास्ट है संप्रत्यय अधिगम। जैसे हमने आपसे कहा कि ताजमहल, और वो ताजमहल अगर आपके दिमाग में बन रहा है, यानी उसका संप्रत्यय बन रहा है, यानी उसका बिंब बन रहा है, उसका इमेज आपके दिमाग में बन जा रहा है, तो वो स्तर जो होता है वो मनुष्यों में होता है, ये जानवर नहीं कर पाते। और ये जो है आपका संज्ञानवादियों जैसा है। तो संप्रत्यय याद याद रखिएगा, संप्रत्यय अधिगम कहलाता है। ठीक है, संप्रत्यय का मतलब होता है दूसरी आपका दिमाग में बनने वाला बिंब या छाया या प्रतिमा। ओके, उसके बाद देखिए सिद्धांत अधिगम। इसके बाद बच्चा जब आगे बढ़ता है तो कुछ सिद्धांत अपने जीवन में तय करता है कि ये इस इस तरह से ये होता है। ओके, जैसे आपका सुबह सूरज निकलता है, शाम को डूबता है, जो आपके पत्ते जो है, जो फल है, वो टूट कर नीचे ही गिरते हैं, ठीक, न्यूटन का लॉ सिद्ध हुआ हुआ है। तो ग्रेविटी हो गया, ग्रेविटी का लॉ है, तो आप उस उसको पता है, उसके सिद्धांत है। और सिद्धांत कैसे होते हैं, प्रमाणों से जब किसी चीज़ को तथ्यों से प्रमाणित कर दिया जाता है उसको सिद्धांत कहते हैं। तो तथ्यों से प्रमाणित करके एक सिद्धांत बनाता है तो सिद्धांत अधिगम होता है। उस समय वो सिद्धांत चीज़ों को सिद्धांत करता है, सिद्धांत सीखता है, ठीक है, आपका तथ्यों को प्रमाणित करता है और सिद्धांत को जन्म देता है, सिद्धांतों को बनाता है। तो ये आपका सेकंड लास्ट स्टेज है। और आखिरी जो स्टेज है समस्या समाधान अधिगम, जब बच्चा पूरी तरीके से अपनी बुद्धि का, अपने कौशल का, तर्क शक्ति का प्रयोग करके समस्याओं को सामने देखकर उसका हल निकालता है, उसको हम लोग क्या कहते हैं, समस्या समाधान अधिगम है। जैसे एक एग्जांपल ऐसे समझ लीजिए, जैसे आपके सामने एक बहुत बड़ी चैलेंज है, बहुत बड़ी समस्या है कि ये पहले तो वैकेंसी नहीं आ रही थी तो चुपचाप ऐसे बैठे थे, कैसे करें, क्या होगा फ्यूचर का। अब ऐसा हो गया है कि एक पर एक वैकेंसी आ रही है, एग्ज़ाम इतने पास हो गए कि तैयारी का मौका नहीं मिल रहा है। तो अब आपको क्या करना है, आपके सामने समस्या है तो समस्या है तो उसका समाधान आप खुद तर्क से, आपका बुद्धि से, कौशल से आप अपना निकाल सकते हैं कि हमको अभी सबसे ज़्यादा ज़रूरी क्या है और जिसमें हम सबसे अच्छा कर सकते हैं। तो आप क्या कर सकते हैं, समस्या समाधान स्तर पर पहुंच चुके हैं, ठीक है। देखिए इसका डिटेल सबसे पहले देखिए इसको बता देते हैं। देखिए संकेत अधिगम क्या हुआ, संकेत हुआ। उसके बाद अनु अनुक्रिया उद्दीपन में क्या हुआ, तो अनुक्रिया होती है, दोहराया जाता है और दोहराना कंटिन्यू हो जाए तो क्या हो जाएगा, श्रृंखला। उसके बाद शाब्दिक अधिगम देखो, शाब्दिक अधिगम, शाब्दिक अधिगम में शाब्दिक व्यवहार में परिवर्तन में पाठ्यक्रम, पुस्तकों रटना, स्मरण करना वगैरह आता है, यानी शब्दों का उच्चारण वो सीख जाता है, शब्दों का उच्चारण वो करने लगता है बाल्यावस्था में। साथ साथ अगर आप बहु विभेदनात्मक स्तर अगर देखोगे तो दो चीज़ों में भेद करना सीख जाता है। जैसे मैंने बताया अभी आपको, दो या दो से अधिक उद्दीपकों में अंतर करना सीख जाता है, जैसे कनक कनक करने वाले एग्जाम्पल दिया, बहुत सारी चीज़ें हैं, वो सेब और संतरे में आपका अंतर करना स्पष्ट कर देगा। ओके, होती मगर दोनों गोले हैं। उसके बाद देखिए संप्रत्यय अधिगम क्या होगा, मस्तिष्क में बनने वाला बिंब, मस्तिष्क में बनने वाला जो प्रतिमा है उसको संप्रत्यय अधिगम कहते हैं। जो अगर वो बनने लगा तो बच्चा सीख जाएगा। अगर उसको आप एप्पल बताकर और एप्पल का चित्र दिखा दे या एप्पल एग्जैक्ट में दिखा दे तो वो संप्रत्यय हो गया, उससे अधिगम जल्दी होता है। उसके बाद देखिए जैसे घोड़े का चित्र, अगर घोड़ा बोले तो घोड़े का चित्र अगर दिखा, घोड़े के डिब्बे में उसके दिमाग में बन गया तो हो गया संप्रत्यय। उसके बाद सिद्धांत अधिगम क्या होता है, प्रमाणों से सिद्ध किए हुई जो अगर कोई वस्तु है या फिर कोई भी चीज़ है उसको हम लोग क्या कहते हैं, सिद्धांत कहते हैं। और लास्ट में समस्या समाधान, बुद्धि, चिंतन, मानसिक शक्तियों की सहायता से अगर समस्या का समाधान निकालते हैं तो उसको हम लोग क्या कहते हैं, समस्या समाधान अधिगम कहते हैं। ये आठ सोपान जो है रॉबर्ट एम गेने ने दिए थे और ये आठ सोपान जो है संज्ञानवादी और व्यवहारवादी दोनों को मिलाकर दिए थे। इस तरह से क्या होता है, अधिगम होता है, उन्होंने बताया। तो अधिगम के ये आठ स्तर आपको याद रखने हैं, एक बार आप देख लीजिए।
ठीक है, संकेत, अनुक्रिया, श्रृंखला, शाब्दिक, बहुविवेचनात्मक, संप्रत्यय, सिद्धांत और समस्या समाधान। ये सबसे उत्कृष्ट अवस्था है और ये सबसे प्रारंभिक अवस्था है संकेत। ये जो स्टार्टिंग के तीन, अच्छा एक दिख, ये आठों में मनुष्य कितने कितने सोपानों को कर सकता है या कितने चरणों में कर सकता है? तो आठों में आप देखें तो आठों मनुष्य कर सकता है, है ना, क्योंकि आप यहाँ पर देखें तो मनुष्य भी है यहाँ पर, और इसमें भी आप देखेंगे तो मानव ही कर सकता है, तो यानी आठों चरण मनुष्य कर सकते हैं। जानवरों के लिए स्टार्टिंग के तीन है बस, कौन कौन से? संकेत, अनुक्रिया और श्रृंखला, ये तीन जो है केवल और केवल जानवर कर सकते हैं, उसके अलावा और नहीं कर सकते। तो आठों अधिगम मनुष्य कर सकता है, याद रखेंगे, और जो जानवर है, जो पशु है, वो केवल स्टार्टिंग के तीन ही कर पाते हैं। ठीक है, तो ये हो गया हमारा रॉबर्ट एम का अष्टपदी सिद्धांत या फिर सिद्धांत। देखो उसके बाद अगला जो है अल्बर्ट बांडुरा का सिद्धांत, ठीक है, इसको भी थोड़ा सा देख लीजिए। अल्बर्ट बांडुरा का सिद्धांत, अल्बर्ट बांडुरा जी जी हैं, ये आपके शिक्षा मनोवैज्ञानिक थे। इन्होंने अधिगम को लेकर एक सिद्धांत दिया और बताया, मोटा मोटी उन्होंने बताया, देखो मैं आगे बताऊंगा उससे पहले बता दूं कि जो बच्चे हैं वो कैसे सीखते हैं, तो अनुकरण से सीखते हैं। बच्चे कैसे सीखते हैं, तो अनुकरण के माध्यम से सीखते हैं। अनुकरण मतलब समझ लीजिए कॉपी करके सीखते हैं, है ना। कैसे सीखते हैं, तो कॉपी करते हैं, ठीक, लोगों को कॉपी करके बच्चे सीखते हैं, ये उन्होंने कहा। इनका मोटा मोटी सिद्धांत यही कहता है कि बच्चे सीख कैसे सीखते हैं, तो अनुकरण करके सीखते हैं। ओके, तो अल्बर्ट बांडुरा ने अपना अपना सिद्धांत दिया अधिगम के लिए, और सबसे पहले उनके कुछ उपनाम है उसको थोड़ा हम समझ लेते हैं। ठीक, देखिए ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, यहाँ से भी क्वेश्चन आते ही रहते हैं। इनको पहला जो इसका इंग्लिश में बोलते हैं मॉडलिंग थ्योरी बोलते हैं। ठीक है, अल्बर्ट बांडुरा के सिद्धांत को मॉडलिंग थ्योरी के नाम से जानते हैं। तो मॉडलिंग क्यों बोलते हैं भाई, अब सुनिए मॉडलिंग क्यों बोलते हैं। देखिए क्या होता है, हमारे भी कई लोग रोल मॉडल होते हैं, ठीक, जैसे हम लोग टीवी में देखते हैं किसी हीरो को, हीरोइन को, जैसे हीरो को देख लिए तो अगर वो तेरे नाम झाड़ लिया है या फिर कहीं बियर्ड रख लिया है, बाल छोटे करवा लिए, कभी गजनी बन गया, तो हमारे जीवन में भी परिवर्तन आता है, हम भी उसकी तरह से कॉपी करते हैं। हाँ, जैसे मान लीजिए कोई अगर बेल बॉटम का अभी चलन चल गया, जीन्स का चल गया, फटे जीन्स का चल गया, ठीक है, टी शर्ट का चल गया, तो वो हमारे हम लोग उसको कॉपी करते हैं, मॉडल लोग का कॉपी करते हैं। उसके साथ महिला लोग हैं, महिला लोग जैसे ड्रेस पहन लिए एक्ट्रेस लोग, या फिर जैसा फैशन चल रहा है उसके अकॉर्डिंग लोग व्यवहार उन लोग कर लेते हैं, तो कॉपी हुआ ना, मैंने अभी इसीलिए समझाया अनुकरण या कॉपी। तो मॉडलिंग थ्योरी इसलिए कहते हैं क्योंकि मॉडल को क्या करते हैं, अनुकरण करते हैं, मॉडलिंग मॉडल से हम लोग सीखते हैं। हमारे जो समाज है वो क्या करता है, मॉडलों का फॉलो करता है, ठीक। तो इसीलिए मॉडलों को कहा जाता है कि आप ऐसा व्यवहार ना करें जिससे समाज में गलत हो, क्योंकि लोग फॉलो करते हैं उनको, है ना। तो याद रखिएगा, अभी यहाँ तक तो ये भी हो जाता है कि एक एक चीज़ फॉलो किया जाता है कि कैसे क्या कर रहा है, क्या हो रहा है, कैसे उठ रहा है, कहाँ जा रहा है, कितना खा रहा है, क्या खा रहा है, तो हर चीज़ें लोग कॉपी करते हैं, इसलिए इसको क्या बोलते हैं, मॉडलिंग थ्योरी बोलते हैं। मॉडल लोग को कॉपी करते हैं इसलिए मॉडलिंग थ्योरी कहते हैं। अच्छा, उसके बाद सामाजिक अधिगम सिद्धांत क्या है? देखिए सामाजिक अधिगम कहने का मतलब है समाज में लोग रह के समाज से ही सीखते हैं, इसी को हम लोग सामाजिक अधिगम कहते हैं। सामाजिक अधिगम कहने का मतलब है समाज में है तो समाज के देखकर एक दूसरे को देखकर सीखते हैं। जैसे कहते हैं पड़ोसी का बच्चा ऐसे पहना है तो हम भी ऐसे पहनेंगे। अक्सर पेरेंट्स लोग ऐसे डिमांड करते हैं कि पड़ोसी देखो ऐसे है, ऐसे रहता है, इतना अच्छे से मैनेज करके रखता है, आप भी ऐसे रहो। तो समाज में देख देख के समाज को अनुकरण करना, समाज को कॉपी करना ही, इसीलिए इसको, इसको क्या बोलते हैं, सामाजिक अधिगम के नाम से जाना जाता है। ओके, अल्बर्ट बांडुरा के सिद्धांत को सामाजिक अधिगम कहते हैं, क्योंकि असामाजिक आदमी किसको कॉपी करेगा? असामाजिक आदमी मतलब समाज में नहीं है, समाज के से परिपाटी से अलग है, जंगल में रहता है, कहीं पहाड़ों पर रहता है, किसको कॉपी करेगा? सामाजिक अधिगम कहते हैं क्योंकि समाज में रहने वाले लोग जो है समाज को देखकर कॉपी करते हैं या उसका अनुकरण करते हैं, इसीलिए इसको क्या बोलते हैं, सामाजिक अधिगम कहते हैं। अप्रत्यक्ष अधिगम के सिद्धांत भी कहा जाता है। अच्छा, अप्रत्यक्ष क्यों बोलेंगे भाई? तो अप्रत्यक्ष किस लिए बोलते हैं? क्योंकि देखिए ये डायरेक्ट कोई सिखा नहीं रहा आपको, ये नहीं कह रहा है कि देखो हमने फटे कपड़े पहने तो आप भी पहनिए, ठीक है, या हमने तेरे नाम झाड़ा तो आप ही झाड़ो, ऐसा नहीं है। तो अपने मन से अप्रत्यक्ष आपने देखा, अनुकरण किया, सीख लिया, ठीक है। तो अप्रत्यक्ष अधिगम होता है, डायरेक्ट आपको कोई बताता नहीं कि ऐसे करना चाहिए, वो देख कर देख कर अनुकरण कर कर कॉपी करके क्या करते हैं बच्चे सीखते हैं, इसीलिए आपका इसको क्या बोलते हैं, अप्रत्यक्ष अधिगम कहते हैं। प्रत्यक्ष रूप से कोई आपको सिखाने नहीं आता है, ठीक है। कभी कभी पता ही नहीं चलता, हम किसी और का अनुकरण करने लगते हैं, ठीक। तो ये अनुकरण जो है अप्रत्यक्ष होता है। कैसे होता है? अप्रत्यक्ष, डायरेक्टली जो है इसको आपको सिखाया नहीं जाता है। उसके साथ देखिए निर्देश, निर्देश का सिद्धांत बोलते हैं, इसमें निर्देशित किया जाता है। देखिए निर्देश होते हैं आ, जो भी हो आपका। उसके बाद प्रतिरूपण का सिद्धांत है। प्रतिरूपण मतलब निरीक्षण का सिद्धांत। निरीक्षण कहने का मतलब है जब आप किसी को फॉलो करते हो, अनुकरण करते हो, एक एक चीज़ उसको मॉनिटर करते हो। मॉनिटर कैसे करोगे कि उसने क्या खाया है, कैसे खाया। जैसे क्रिकेटर्स को, क्रिकेटर्स क्या करते हैं, कितना क्या रूटीन है, सब चीज़ एक्स वाई जेड उसके पर्सनल लाइफ तक आप जानना चाहते हैं, तो अनुकरण करते हैं, निरीक्षण करते हैं उसका, तब जाके हम क्या करते हैं उसको सीखते हैं। तो अल्बर्ट बांडुरा के सिद्धांत को प्रतिरूपण का सिद्धांत भी कहते हैं। अवलोकात्मक सिद्धांत अधिगम का नाम भी जानते हैं। अवलोकन का मतलब ही होता है अनुकरण करना, अवलोकन करना, अनुकरण करना, ठीक, ये सारी चीज़ें एक ही है, तो अवलोकनात्मक अधिगम के नाम से भी जानते हैं। जो ये और आपका अल्बर्ट बांडुरा जी हैं, ये कनाडा के शिक्षा मनोवैज्ञानिक थे और इन्होंने मॉडलिंग थ्योरी दी थी, ठीक, कनाडा के थे, याद रखिएगा। अच्छा, थ्योरी में एक्चुअली उन्होंने कहा क्या, तो उन्होंने सबसे पहले ना गुड़िया, जोकर वगैरह पे प्रयोग किए और सब बताया कि कैसे बच्चे अनुकरण करके सीखते हैं। तो चलिए थोड़ा सा थ्योरी भी उनका देख लेते हैं। देखिए सिद्धांत देखो, व्यक्ति दूसरे के व्यवहार को देखकर सीखता है, यही इनका मूल थ्योरी है, यही है, ठीक है। व्यक्ति क्या करता है, दूसरे के व्यवहार को देखकर सीखता है। अगर समाज किसी व्यवहार को एक्सेप्ट करता है, ठीक, अगर समाज में मान्य जो व्यवहार है उसको क्या करता है, एक्सेप्ट करता है, तो उसको वो मान लेगा, अपनाएगा। और समाज में अमान्य व्यवहार को क्या करेगा, वो त्यागेगा। सामान्य सी बात है, जो अच्छे व्यवहार है, जैसे आपको बड़ों का आदर करना चाहिए, ठीक है, पैर छूने चाहिए, पढ़ना चाहिए, समाज में, समाज में मान्य व्यवहार है, तो सभी लोग जनरली क्या करते हैं, इसको मानते हैं। और समाज में जो अमान्य व्यवहार है, जैसे आपका दुराचार हो गया, उसके बाद मर्डर हो गया, उसके बाद आपका जो भी चीज़ें हैं एक्स वाई जेड, चोरी करना हो गया, ये सब समाज में अमान्य है, तो लोग उससे बचते हैं। तो समाज में अमान्य व्यवहार को क्या करता है, वो त्यागता है बच्चा, और समाज में मान्य व्यवहार को अपनाता है, ठीक। तो ये स्टार्टिंग का, ये इनको याद रखना है। प्रयोग कैसे हुआ, तो देखिए प्रयोग उन्होंने गुड़िया पर किया।
और क्या किया, जोकर पे किया। देखो कैसे किया, इसीलिए देखिए गुड़िया पर प्रयोग किया ना, इसीलिए इसको ना बोबो डॉल स्टडी के नाम से भी जाना जाता है। ये भी याद रखिएगा, बोबो डॉल स्टडी किस के सिद्धांत, किसका सिद्धांत है, तो आपका अल्बर्ट बांडुरा का है। अल्बर्ट बांडुरा, अल्बर्ट बांडुरा के सिद्धांत को बोबो डॉल स्टडी के नाम से भी जाना जाता है। अब देखिए इसमें किया क्या उन्होंने, सबसे पहले एक क्या कर लिया, डॉल ले लिया, ठीक है, और एक छोटी बच्ची को बैठा लिया और देखो टीवी दिखा रहा है, ठीक, टीवी में डॉल को क्या कर रहा है, पुचकारा जा रहा है, प्रेम किया जा रहा है, प्यार किया जा रहा है, ठीक है। और उसमें क्या हो रहा है, जब जो ये बच्ची है वो क्या हो रही है, देख रही है उसको, और उसके बाद जब उसको डॉल दिया गया तो वो बच्ची भी उस डॉल के साथ वैसा ही व्यवहार करी जैसे उसने टीवी में देखा था, वो भी पुचकार रही है, प्यार कर रही है उसको, ठीक। उसके बाद अगले बार क्या किया गया, उसी को बैठाकर दूसरे बार टीवी में डॉल को दिखाया गया और डॉल को गला गला मुड़ दिए, ठीक है, डॉल के साथ क्या किया गया, डॉल को क्षतिग्रस्त कर दिया गया, ठीक। जब बच्चे को डॉल दिया गया तो बच्चे ने भी वही प्रतिक्रिया किया जो उसने टीवी में देखा था। टीवी में देखा था जैसा उसको उसको गले को मोड़ दी, वो भी मोड़ दी, तो बेचारा डॉल मर गया। तो ये जो चीज़ें हैं कैसे हुआ, तो अनुकरण करके हुआ, जैसे वो समाज में देखते हैं वैसा वो करते हैं, सेम टू सेम ऐसे ही आगे चलकर। जैसे अब एक और उसमें और थ्योरी हो गई, एक हो गया कि डॉल के साथ क्या किया गया, ट्रीटमेंट, सामाजिक व्यवहार किया जा रहा है, ट्रीटमेंट किया जा रहा है, तो ये भी जब इसको भी मिला तो ये सामाजिक व्यवहार इसने भी ट्रीटमेंट करना स्टार्ट कर दिया। तो जैसा देखते हैं बच्चे वैसा ही सीखते हैं। आप लोगों ने भी सुना होगा कि घरों में हम हमको हम लोगों को बच्चों के साथ ऐसा व्यवहार, उनके सामने ऐसा व्यवहार नहीं करना चाहिए कि वो गलत इम्पैक्ट पड़े, ठीक है। बच्चे क्योंकि अनुकरण करके सीखते हैं, अगर उनके सामने अगर दुर्व्यवहार करेंगे, गाली देंगे, गलोच देंगे और उस, बहुत सारी चीज़ें हैं, आप मिसबिहेव करेंगे तो बच्चे जो है उससे सीखते हैं और उससे सीखते फिर उसका अनुकरण करते हैं। इसलिए मना किया जाता है कि बच्चों के सामने हमें अच्छे से रहना चाहिए और व्यवहार ठीक करना चाहिए। क्यों? क्योंकि ये अल्बर्ट बांडुरा का सिद्धांत कहता है बच्चे अनुकरण करके सीखते हैं, तो अनुकरण करेंगे ही भाई। और फिर आप बोलोगे कि हमारा बच्चा बिगड़ गया, तो ऐसे थोड़े होगा शक्तिमान, है ना, ठीक करना पड़ेगा। अच्छा, उसके बाद देखिए तो अब उन्होंने एक जोकर पे भी प्रयोग किया, जोकर पे प्रयोग किया। जोकर को देखो, जब पहले टीवी में दिखाया कि जोकर के साथ जो बच्चे हैं, जो लोग हैं, समाज है, वो अच्छा व्यवहार कर रहा है, उसके जोक सुन के हंस रहा है, तो जब उसके सामने जोकर आएगा तो वो लोग भी वैसे ही व्यवहार किए। और उसके बाद और देखा गया कि जोकर जो है, जोकर को लोग देख के पत्थर मार रहे हैं, उसको उसके साथ गलत ट्रीट कर रहे हैं, तो जब उनके सामने लाया गया तो वो लोग, बच्चे भी उनके साथ वैसा ही व्यवहार किया जैसा उन्होंने देखा था। यही है सिद्धांत, मोटा मोटी ये है कि अनुकरण करते हैं बच्चे, ओके। इसीलिए अब जब चूंकि गुड़िया पे किया था इसलिए क्या किया, वो डॉल स्टडी के नाम से जाना गया। अच्छा सुनिए, अल्बर्ट बांडुरा के अनुकरण के, के चरण, चरण है उसको थोड़ा सा याद रखिएगा। पहला, सबसे पहला है अवधारणा, ठीक है, अवधारणा, अटेंशन, ठीक है। अवधारणा देखिए, अवधारणा सबसे पहले क्या होता है, अटेंशन देना है आपको, देखना है, सुनना है, ठीक है, उसके प्रति क्या करना है, अटेंशन देना है। उसके बाद आपको धारण करना है, धारण करना है मतलब जब आप सुनोगे, देखोगे, उसको अटेंशन दोगे, फिर उसको क्या करोगे आप, आत्मसात करोगे, ठीक है, जैसे मान लीजिए किसी को आपने देखा और पहले आपने अटेंशन दिया कि हाँ ये ऐसा है, इसका ड्रेसअप ऐसा है, इसके बाल ऐसे हैं, आपने उसको देखा, उसके बाद क्या करो, उस अपने अंदर उसको क्या करोगे, ढालोगे। और उसके बाद अपना प्रयोग है पुनःस्थान। पुनःस्थान मतलब क्या करोगे आप, उसको फिर अपने अनुसार उसको आपका मॉडिफाई करोगे। मान लीजिए किसी ने ड्रेस सिलाया है, अपने अनुसार सिलाया, आपने देखा, अटेंशन दिया, फिर उसको क्या किया, धारणा किया, यानी अपने ऊपर अप्लाई किया, और अपने ऊपर जब अप्लाई कर रहे हैं तो अपने अनुसार करेंगे ना आप, ठीक, तो अपने अनुसार उसको मॉडिफाई करेंगे, यानी पुनः उत्थान किया। और उसके बाद लास्ट में आपका आ जाएगा अभिप्रेरणा। अभिप्रेरणा मतलब मोटिवेशन। मोटिवेशन जो है आपका होगा तो आप इस काम को करेंगे। ये चार चरण है, चारों को ऐसे याद रखिएगा। अवधारणा सबसे पहले, ठीक, पहले अटेंशन होगा, उसके बाद आपका धारणा होगा, उसके बाद उसके पुनः उत्थान होगा, लास्ट में क्या होगा, अभिप्रेरणा होगा। ठीक है, ये तो अल्बर्ट बांडुरा के ये सीखने के चार चरण हैं, अवधारणा, धारणा, पुनर्स्थान और अभिप्रेरणा। ठीक, इसके बाद देखें, ठीक, अधिगम स्थानांतरण। ठीक, ये अधिगम का जो हमारा इंपॉर्टेंट जो वो था वो खत्म हो गया। इसके बाद अधिगम स्थानांतरण देखिए, अधिगम स्थानांतरण मतलब लर्निंग ट्रांसफर। अधिगम जो है वो क्या होता है, स्थानांतरित होता है, सीखना जो है अलग अलग जगहों पे काम भी आ सकता है और नहीं भी आ सकता है। अधिगम स्थानांतरण जब एक, एक सीखी हुई वस्तु कहीं और काम आ जाए या ना आए या कहीं उसका हानि हो जाए, ये अधिगम स्थानांतरण। अधिगम स्थानांतरण मुख्य रूप से तीन प्रकार से होते हैं। एक होता है सकारात्मक अधिगम, एक होता है नकारात्मक अधिगम और एक आपका शून्य अधिगम। ठीक है, एक क्षेत्र में प्राप्त ज्ञान का उपयोग दूसरे क्षेत्र में अगर करते हैं उसे ही हम अधिगम स्थानांतरण कहते हैं। वही कहा, लर्निंग अगर आप जो है लर्निंग अगर कहीं काम आ जा रही है, ठीक, अगर आपका लर्निंग कहीं काम आ जा रही है तो सकारात्मक होगा। ठीक है, सकारात्मक अधिगम क्या होता है, एक क्षेत्र का ज्ञान दूसरे क्षेत्र में अगर कहीं आपका हेल्पफुल है, अगर काम आ जा रहा है तो उसको हम लोग सकारात्मक अधिगम कहते हैं। अब देखो इसको कैसे समझोगे, जैसे मान लो आप बचपन में साइकिल चलाना सीखे हो, अब बचपन में आप साइकिल कैसे चला, साइकिल चलाए हो तो आपने बैलेंस बनाना सीख लिया, बैलेंस बनाते हैं तो आपने बैलेंस बना दिया कि दो चक्कों पे बैलेंस कैसे बनाते हैं। आगे चल के जब आप क्या करोगे, गाड़ी सीखोगे, मोटरसाइकिल, तो आप क्या हो जाएगा, आप, आप उस पर भी बैलेंस बनाना सीख जाओगे। तो वो हेल्प किया ना, साइकिल जो आपने सीखा था वो आपका हेल्प किया आगे चल के, तो ये क्या हो गया, सकारात्मक अधिगम हो गया। तो एक क्षेत्र के ज्ञान का दूसरे क्षेत्र में अगर उपयोग हो जा रहा है तो उसको हम लोग क्या बोलेंगे, सकारात्मक अधिगम कहते हैं। ठीक, अच्छा, उसके बाद देखिए, इसके बाद देखिए मान लीजिए आपने हिंदी सीखा है, ठीक है, और हिंदी का जो व्याकरण है, जो देवनागरी लिपि है, वो सेम है आपका संस्कृत की भी वही लिपि है, तो जो ग्रामर है वो तो लगभग लगभग सेम ही होगा। ठीक, तो हिंदी का सीखा हुआ ज्ञान आपको संस्कृत में काम आएगा या संस्कृत का सीखा हुआ ज्ञान हिंदी में काम आएगा, तो दोनों चीज़ें एक दूसरे की पूरक है, है ना। तो आप हिंदी का सीखा हुआ ज्ञान जो देवनागरी है वो सेम टू सेम संस्कृत में भी है, तो एक क्षेत्र का ज्ञान दूसरे क्षेत्र में काम आ रहा है ना, इसी को हम लोग बोलेंगे सकारात्मक अधिगम। ठीक, उसके बाद देखिए नकारात्मक अधिगम क्या होता है। नकारात्मक, ऐसा ऐसा अधिगम जो एक क्षेत्र का जो ज्ञान है वो दूसरे क्षेत्र में हानि पहुंचाए, आपको दिक्कत पैदा करे, वो जो सीखे हो आप वो आपको प्रॉब्लम क्रिएट करे, उसको हम लोग क्या बोलेंगे, नकारात्मक अधिगम बोलेंगे। जैसे मान लीजिए, देखिए बहुत सारे लोग टाइपिंग टाइपिंग जानते होंगे, तो कई लोग इंग्लिश टाइपिंग सीखते हैं और कई लोग हिंदी टाइपिंग सीखते हैं। तो मान लीजिए आपने इंग्लिश टाइपिंग सीखा है और इंग्लिश टाइपिंग करने के बाद आप अचानक से हिंदी टाइपिंग में जा रहे हो, तो आपको बहुत समस्या होगी, अगर यार कहीं कुछ दबाना था कहीं कुछ दब जा रहा है। हिंदी वालों को इंग्लिश में होगी, ठीक, तो थोड़ा समस्या होती है। तो ये नकारात्मक हो गया, एक क्षेत्र का सीखा हुआ ज्ञान दूसरे में आपको हानि पहुंचा रहा है। जैसे ऐसे एक और एग्जांपल देख लो, जैसे हमारे यहाँ इंडिया में जो कार ड्राइवर होते हैं, हम लोग का जो ड्राइविंग सीट होती है लेफ्ट साइड हम लेफ्ट चलते हैं, लेफ्ट साइड अपने चलाते हैं, तो लेफ्ट चलाते हैं, ठीक, तो लेफ्ट चलाते हैं। यही जो कार ड्राइवर है मान लीजिए अमेरिका में चला गया, उधर क्या होता है, उधर जो चलाते हैं उधर राइट साइड चलाते हैं, तो इधर सीखा हुआ है उसको उधर जाके प्रॉब्लम होगी, तो वो नकारात्मक अधिगम हो गया। तो ये आपका नकारात्मक। शून्य अधिगम क्या होता है, एक क्षेत्र का ज्ञान दूसरे क्षेत्र के ज्ञान में कोई भी दूसरे क्षेत्र में किसी भी प्रकार का आपका बाधा उत्पन्न नहीं करता, उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, शून्य अधिगम कहते हैं। जैसे मान लीजिए आपने इंग्लिश सीखा है और आप अब गणित सीख रहे हो, या आपने गणित सीखा है इंग्लिश सीख रहे हो, इसका कोई लेना देना है ही नहीं, ठीक, उसके कोई प्रभाव ही नहीं पड़ेगा आप, क्योंकि वो उसमें आपका एक दो तीन चार है, उसमें इंग्लिश के इंग्लिश के वर्ड्स हैं, तो कोई कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। वैसे ही जैसे कबीर के दोहे सीख लिए, उसके बाद रहीम के दोहे सीख लिए, इसका कोई प्रभाव नहीं है, ठीक है। तो नकारात्मक अधिगम, उसके बाद ये शून्य अधिगम। तो अधिगम कितने प्रकार के होते हैं आपका, अधिगम स्थानांतरण, आपका सकारात्मक, नकारात्मक और शून्य, ठीक है। उसके बाद देखिए तो नकारात्मक क्या होगा, एक क्षेत्र एक क्षेत्र का ज्ञान जो है दूसरे क्षेत्र में क्या करेगा, हानि पहुंचाएगा। जैसे अमेरिका का ड्राइवर है, इंडिया का ड्राइवर, हिंदी का इंग्लिश टाइपिंग वाला हो गया, जैसे बताया मैंने। शून्य अधिगम क्या होगा, कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा, ठीक है। अगर कोई अंग्रेजी सीख के अगर गणित सीख रहा है तो उसको क्या है, उससे कोई उसे लेना देना नहीं है। उसके बाद देखिए कबीर के दोहे, देखो कबीर के दोहे और रहीम के दोहे, अगर ये सीखता है तो इससे क्या कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा, ठीक। तो ये याद रखिएगा अधिगम अधिगम स्थानांतरण, ठीक। उसके बाद अगर बढ़ते हैं, देखिए अधिगम का ये जो मुख्य मुख्य जो टॉपिक है ये हमारा खत्म हो गया। इसके बाद देखिए अधिगम दोष, ठीक है, यहाँ से एक क्वेश्चन आते रहते हैं, आए भी है पहले बार पिछले बार। अधिगम दोष कहने का मतलब है लर्निंग डिसेबिलिटी। अधिगम यानी सीखते समय क्या क्या समस्या का सामना करना पड़ता है और उसको क्या क्या कहते हैं, ये थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा। यहाँ से मैंने कोशिश की है कि पूरी लिख दे जितना होता है। उसके बाद इतना इसको याद कर लीजिएगा कि अधिगम स्थानांतरण के बाद अधिगम में दोष क्या है, अधिगम जब आप करते हैं तो क्या क्या समस्याएं आती है। तो सबसे पहले अगर मान लीजिए किसी बच्चे को पढ़ने में समस्या है, ठीक है, पढ़ने में उसको दिक्कत हो रही है, वो अच्छे से पढ़ नहीं पा रहा है, ब को व पढ़ रहा है, क्या पढ़ रहा है, ब को व पढ़ रहा है, व या व को ब पढ़ रहा है, ठीक। ये देखना, कई बार देखना मैथ्स को मैक्स पढ़ते हैं, मैक्स, ठीक है, बहुत सारे बच्चे मैथ्स को मैक्स मैक्स बोलते रहते हैं। तो कई बार कई समस्या होती है, पढ़ने में दिक्कत होती है, पढ़ने में दिक्कत को क्या बोलते हैं हम लोग, तो ये याद रखिएगा इसको डिस्लेक्सिया बोलते हैं, ठीक है। डिस्लेक्सिया या अलेक्सिया के नाम से जानते हैं, डिस्लेक्सिया। तो डिस्लेक्सिया पढ़न संबंधित अगर किसी बच्चे को कठिनाई है, अगर वो पढ़ नहीं पा रहा है, ठीक से उच्चारित नहीं कर पा रहा है, तो डिस्लेक्सिया से वो पीड़ित है, ठीक है। धीरे धीरे प्रैक्टिस करा करा के धीरे धीरे उसको सिखाया जा सकता है, ये सब समस्याओं को दूर किया जा सकता है, ओके। तो याद रखिएगा डिस्लेक्सिया, यही क्वेश्चन पूछा हुआ, डिस्लेक्सिया क्या है, तो पढ़न संबंधित है ना, पढ़ने से संबंधित बीमारी जो है, पढ़ने से संबंधित जो समस्या है उसको क्या बोलते हैं, डिस्लेक्सिया कहते हैं, ओके। उसके बाद देखिए डिसग्राफिया, देखिए यहाँ पर ग्राफ लिखा है, ग्राफ, ठीक है, ग्राफ। तो ग्राफ तो ग्राफ तो किस में होता है, तो ग्राफ हम लोग ग्राफ में लिखते हैं भाई, है ना, ग्राफ में क्या करते हैं, लिखते हैं। तो ग्राफ में लिखते हैं, तो अगर लेखन संबंधित कोई समस्या है तो उसको क्या बोलते हैं हम लोग, डिसग्राफिया। यही तारे जमीन वाले जो बच्चा था उसको वैसे ही हुआ था, उसको समझा नहीं रहा था, ठीक है। याद रखिएगा जैसे ए बी है तो बी को देखना कई बार ऐसे लिखते हैं, ठीक, डी को ऐसे लिख देते हैं ऐसे, जबकि डी कैसे लिखाता है ऐसे, सी को क्या लिख देते हैं, उल्टा लिख देते हैं ऐसे। तो वो समस्या, ये, ये समस्या ये दूर हो जाता है अगर बच्चे को हाथ पकड़ा के धीरे धीरे प्रैक्टिस करवाएंगे तो ये ठीक हो जाता है। ऐसा नहीं है कि कोई बड़ी बीमारी है, ठीक है, छोटी छोटी समस्याएं बचपन में आती हैं। इस क्या है, सबसे पहले डिसग्राफिया देखिए, डिसग्राफिया लिखने में उसको दिक्कत होगी, लिखने में उल्टा लिख देगा वो, ठीक है। जैसे जैसे देखिए, जैसे मैंने बी बोला तो बी को उसने कैसा कर दिया, ये अक्सर ये बचपन में हुआ होगा, कई लोगों के साथ होता है, ठीक है। तो धीरे धीरे समस्या दूर हो सकती है, ठीक। आमिर खान ने की थी बच्चे की दूर, ठीक, ओके। याद रखिए डिसग्राफिया, डिसग्राफिया क्या होता है, ग्राफ, ग्राफ आएगा ना तो ग्राफ से क्या हो जाएगा, ग्राफ से हो जाएगा आपका लेखन संबंधित जो कठिनाई होती है उसको डिसग्राफिया कहते हैं, ओके। उसके बाद देखिए डिसकैलकुलेशिया, डिसकैलकुलेशिया देखो तो कैलकुलेशन आ रहा है, कैलकुलेशन, तो कैलकुलेशन अगर आया तो कैलकुलेशन किस में होता है, गणित में होता है, ओके, गणित में होता है ना जी। तो गणित होता है तो देखो गणित संबंधित अगर कठिनाई है, बच्चों को जोड़ना घटाना, उसमें बहुत समस्या आ रही है, ठीक है। उसको गणित का एक भी प्रश्न बन नहीं रहा है, उसको उसको समझ नहीं आ रहा है कि दो दो चार कैसे हुआ, ठीक है, जुड़ा कैसे, तो वो क्या हो गया, डिसकैलकुलेशिया से ग्रसित है बच्चा। तो उसको प्रैक्टिकल एग्जाम्पल अगर दे के आकर समझाएंगे ना तो बहुत अच्छे से बच्चा सीखता है, उसको धीरे धीरे उसको समस्या को दूर कर सकते हैं। व्यवहार में अगर कक्षा में कुछ संसाधन उपलब्ध हैं, या चौक हो सकता है, चॉकलेट हो सकता है, या फिर कोई बच्चे हो सकते हैं, उसको व्यवहारिक एग्जाम्पल से देख के उसको सिखाया जा सकता है कि डिसकैलकुलेशिया का दूर किया जा सकता है। डिसकैलकुलेशिया मतलब कैलकुलेशन, कैलकुलेशन मतलब आ जाना कहाँ पर, गणित। तो गणित संबंधी समस्या अगर है तो उसको क्या बोलेंगे, डिसकैलकुलेशिया, ओके। तो तीन आपका डिसलेक्सिया पठन संबंधित, आपका डिसग्राफिया ग्राफ लेखन संबंधित, और डिसकैलकुलेशिया यानी गणित संबंधित समस्या से समाधान, समस्या से ग्रसित बच्चा। उसके बाद देखिए अफेंजिया क्या होता है, अफेंजिया, ठीक है, भाषा संबंधित कठिनाई होती है, उसको भाषा सीखने में, बोलने में दिक्कत होती है, भाषा मतलब हिंदी हो गया, इंग्लिश हो गया, उर्दू हो गया, तमिल, तेलुगु, जो भी भाषा है, भाषा सीखने में दिक्कत होने वाली को दिखने होने वाले को क्या बोलते हैं? अफेंजा बोलते हैं, अफेंजा, ठीक है। अधिगम, अधिगम डिसेबिलिटी में आपका अधिगम दोष में अफेंजा नाम से जानते हैं, अगर किसी को भाषा सीखने में या भाषा संबंधित कोई कठिनाई हो रही है तो। अच्छा देखो, डिस्लेक्सिया बताए ना, डिस्लेक्सिया या, या फिर ऐसे बोलते हैं अलेक्सिया, ये दोनों एक ही चीज़ है, डिस्लेक्सिया और अलेक्सिया। अलेक्सिया में भी आपका पठन संबंधित कठिनाई ही होती है, तो डिस्लेक्सिया और अलेक्सिया सेम ही है, ठीक। वो पठन संबंधित याद रखिएगा अलेक्सिया है, ठीक। उसके बाद अप-, अप्रेक्सिया, अप्रेक्सिया, ठीक है, गामक कौशल संबंधित कठिनाई होती है। गामक कौशल मतलब होता है जो संवेदी, संवे-, जो संवेदनाओं को, जो अपने जो संवेदनाएं होती हैं, जो आपके भाव होते हैं, वो कंट्रोल नहीं कर पाते हैं। जैसे आप लोगों ने देखा होगा कई लोग आपके फ्रेंड सर्कल में या आसपास या खुद आप ही हो सकते हैं, आ, गामक मतलब बहुत जल्दी इमोशनल हो जाते हैं, ठीक है। कोई कुछ बोल दिया तुम बुरे हो, अब बस रोना गाना चालू, ठीक, तो हो जाता है। कई लोग का कोई प्रभाव नहीं पड़ता। तो गामक अगर संबंधित कोई समस्या है तो उसको क्या बोलेंगे? अपेक्सिया बोलते हैं। कोई देखना बच्चा कुछ भी अगर उससे बात भी कर दो, कैसे बेटा क्या नाम है, तो रोना चालू ऐसे करके। तो याद रखिएगा अपेक्सिया क्या होता है, गामक कौशल संबंधित कठिनाइयों को क्या बोलते हैं, अपेक्सिया के नाम से जानते हैं, ठीक है। भावनात्मक जो होता है वो भावनात्मक रूप से बहुत ज़्यादा वो क्या होता है, एक्टिव होते हैं, बहुत जल्दी वो क्या करते हैं, भाव उनका निकल जाता है बाहर, ओके। उसके बाद देखिए कई कई अब ऐसे देखना, कई लोग कुछ अगर कुछ नहीं बोलोगे, सामान्य सा भी बोलोगे तो वो हंसते रहते हैं, दिन भर हंसते रहते हैं, तो उनके भाव जो है वो निकलते रहते हैं। वो क्या हो गया, वो बीमारी है एक्चुअली में, अपेक्सिया, ठीक। उसके बाद डिस्थीमिया, डिस्थीमिया, डिस्थीमिया क्या होता है, देखो ये बहुत फेमस है डिस्थीमिया, थीम, ठीक है। जब तनाव हो जाए, तनाव मतलब डिप्रेशन, सबसे ज़्यादा ये जो चलन में है डिस्थीमिया। डिस्थीमिया क्या होता है, तनाव वाली जो स्थिति होती है उसको डिस्थीमिया कहते हैं। कई बार हम क्या होता है, बच्चों को डांट देते हैं, मार देते हैं, या फिर बहुत ही रूट टाइट टाइट हम लोग व्यवहार कर देते हैं, बच्चे उस समय डिप्रेशन में आ जाते हैं, घर जाते हैं, बीमार हो जाते हैं, उसके बाद मर जाएंगे मगर घर नहीं, स्कूल नहीं जाएंगे, रोने गाने लगते हैं। तो डिप्रेशन जब में बच्चे जब आ जाए, जब तनाव ले ले, जैसे अभी कोरोना में भी हुआ था, बहुत सारे बच्चे तनाव ले लेते हैं, अभी एग्जाम नहीं निकला था तो तनाव हो रहा था, अभी निकल गया है तो तनाव हो रहा है। तो जब तनाव हो जाए, ठीक है, जब डिप्रेशन आ जाए, आप, आप मनस्थिति जो ठीक ना हो, ठीक, उसको क्या बोलेंगे, डिस्थीमिया बोलते हैं, याद रखिएगा। इसीलिए बच्चों को प्यार से समझाना चाहिए, प्यार से ट्रीट करना चाहिए। डिस्थीमिया तनाव में नहीं लाना चाहिए बच्चों को, ठीक, नहीं तो फिर स्कूल जाते नहीं है वो लोग, फिर रोने लगते हैं, नहीं जाएंगे मतलब नहीं जाएंगे वाला, ठीक है। तो देखे होंगे आप लोग, तो तनाव की स्थिति क्या बोलेंगे, डिस्थीमिया। और लास्ट में डिस्मोर्फिया। देखिए मोर, ऐसे मोर देख लो, तो मोर देखो तो देखो जब बच्चे को अंतर किसी में स्पष्ट ना हो पाए, भ्रम की स्थिति हो, मोर को मुर्गा बोल दे, ठीक है, शेर को कुत्ता बोल दे, गधे को घोड़ा बोल दे, ठीक। तो याद रखिएगा जब उसको भ्रम हो, उसको क्लियर कंसेप्ट जो है वो क्लियर ना हो, तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, डिस्मोर्फिया बोलते हैं, डिस्मोर्फिया, याद रखिएगा। डिस्मोर्फिया कहने का मतलब है जब उसको भ्रम की स्थिति हो, जब वो कंसेप्ट उसका क्लियर ना हो, वो स्पष्ट ना कर पाए, ठीक, तो उसको क्या बोलेंगे आपको, डिस्मोर्फिया। मोर से याद रखिएगा, मोर को मुर्गा बोल दे ऐसे, ठीक है, मोर को क्या बोल देगा, मुर्गा, तो मोर को मुर्गा बोल देगा तो क्या हो जाएगा, डिसमोर्फिया, ऐसे याद रहेगा आपको, डिसमोर्फिया। लास्ट कर लेते हैं, देखो डिसमोर्फिया आपका भ्रम संबंधित, उसके बाद डिस्थीमिया, थीम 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 नहीं आ रहा, तनाव में है, ठीक है। उसके बाद आपका अपेक्सिया, अपेक्सिया गामा कौशल संबंधित, उसके बाद वाला अलेक्सिया पठन संबंधित, अलेक्सिया, उसके बाद अफेंजा, अफेंजा क्या होता है, भाषा संबंधित भाषा संबंधित कठिनाई होती है। और डिसकैलकुलेशिया क्या होती है, गणित संबंधित कठिनाई। डिसग्राफिया क्या होता है, लेखन संबंधित, ग्राफ, ग्राफ से ऐसे याद रखिएगा। और लास्ट में आपका डिस्लेक्सिया, पठन संबंधित। डिस्लेक्सिया और एलेक्सिया एक ही है, मैं फिर से बोल दे रहा हूँ, नहीं तो कई लोग कंफ्यूज हो जाएंगे सर ये दोनों में एक ही बता दिए, एक ही है वो, ठीक है, या तो अलेक्सिया दे दे या डिस्लेक्सिया दे दे, एक ही चीज़। तो ये हमारा जो है अधिगम वाला जो चैप्टर है यहाँ पर समाप्त होता है। इसके बाद हम लोग बहुत इंपॉर्टेंट आपका टॉपिक पढ़ेंगे जिसका जिसका नाम है बाल विकास। बाल विकास से भर भर के प्रश्न आते हैं। तो अगला जो हमारा टॉपिक होगा बाल विकास होगा, शैशवावस्था, बाल्यावस्था, जीन पियाजे का अधिगम का सिद्धांत जो हो गया होगा, ये सारी चीज़ें हम लोग नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे, ठीक है। तो जुड़े रहिए हमारे साथ। Thank you.